हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। Creating Wealth चैनल में आपका स्वागत है। तो मैं एक नई सीरीज जो है लेके आ रहा हूं, जिसमें हम कुछ बेहतरीन स्टॉक्स के चार्ट्स को स्कैन करेंगे, जिनमें वाकई में जो है कुछ ना कुछ दम दिख रहा है और आने वाले टाइम में वो स्टॉक्स एक बेहतर परफॉर्म कर सकते हैं। हालांकि 6000 से ज़्यादा स्टॉक लिस्टेड हैं मार्केट में, एनएसई बीएसई पे। ज़्यादातर स्टॉक्स चल ही रहे हैं, कुछ थोड़े ऊपर कुछ थोड़े नीचे, कुछ थोड़े ज़्यादा चल रहे हैं कुछ थोड़े कम चल रहे हैं, लेकिन चल मेजोरिटी रहे ही हैं, कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं घूम ही रहे हैं वो। तो उनमें से कुछ कीमती नगीने जो है मैंने निकाले हैं, उनके कुछ चार्ट को स्कैन करेंगे, क्या पोजीशन कहाँ ले सकते हो कहाँ नहीं ले सकते हो, कितनी दम दिख रही है चार्ट के अंदर, तो उसके बारे में थोड़ा बात करेंगे। और ये सीरीज थोड़ा लंबी चलेगी, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला स्टॉक कौन सा मैंने इसके अंदर लिया है उसके बारे में बात करेंगे। चार्ट पे क्या दिख रहा है, short time frame and long time frame का थोड़ा सा मैं एक प्रेडिक्ट करने की कोशिश करूंगा कि इसका शॉर्ट टाइम फ्रेम में एंड लॉन्ग टाइम फ्रेम में क्या टारगेट प्राइसेस में आ सकता है। शॉर्ट टाइम फ्रेम में रखूंगा 3 से 6 महीने का और लॉन्ग टाइम फ्रेम आपका 9 से 12 महीने का। तो सबसे पहले स्टॉक का चार्ट पैटर्न देख लीजिए आप। स्टॉक का नेम है Kothari Petro, Chemical stock है। आप देख रहे हैं ये लाइफ टाइम का चार्ट है इसका, और इस समय पे बिल्कुल अपने near by life time high के आसपास जो है ये स्टॉक इस समय ट्रेड कर रहा है। आप देख सकते हैं काफी ओल्ड स्टॉक है, काफी पुराना जो है लिस्टेड स्टॉक है ये, 2003 के आसपास का स्टॉक जो है ये लिस्ट हुआ हुआ है। और इस समय पे आप देख सकते हैं कि स्टॉक जो है परफॉर्म कर रहा है अब कहीं जाके। <clears throat> ये जो पोजीशन थी आप देख सकते हैं एट्टी फाइव नाइनटीन रुपीज के आसपास की, इसको स्टॉक ने जो है निकाला है कब, इसके ऊपर स्टॉक कितने समय तक टिका है पहले तो आप ये देखिए। तो आप देखेंगे करीब करीब जो है ये आप देखिए 2022 में कुछ महीने जो है ये ऊपर रहा था, 2-4 महीने, उसके बाद में फिर ये डाउन आया और then फिर एक सपोर्ट लेके यहाँ पे 55 रुपीज के आसपास सपोर्ट लेके then फिर जो है इसने इसको ब्रेक किया। यहाँ पे जो हाई बनाया था उसको भी जो है ये अब ब्रेक कर चुका है, 125 रुपए के आसपास का हाई जो बनाया है उसको भी ब्रेक कर चुका है और अब तो उसके ऊपर निकल चुका है। तो जो बहुत सालों पहले का जो हाई था, और ये हाई लगा था आपका कब, ये लगा था आपका 2008 में, जनवरी 2008 में। तो जनवरी 2008 से आप देखेंगे ये हाई ब्रेक कब हुआ है, आप देख सकते हैं कितने सालों बाद जो है इसने ये हाई को ब्रेक किया है, इस हाई को ब्रेक करके इसके ऊपर निकला है। तो सालों से रुका हुआ स्टॉक बेहतर परफॉर्म करता हुआ दिख रहा है, तो कहीं ऐसा तो है नहीं कि ये यहीं के यहीं रुकने वाला है। अगर अब ये निकला है तो, तो पोजीशन तो यहाँ से स्ट्रांग बन रही है और यहाँ से ये अभी जो है अच्छा खासा दमखम रखता है निकलने का, जिस तरीके से इसके प्रोडक्ट वैल्यू है और जिस तरीके से ये अपना आगे एग्जीक्यूट कर रहे हैं अपने बिजनेस को, उसके हिसाब से, और चार्ट पे भी दम है। यहाँ का अगर एरिया अगर हम पकड़ते हैं कि ये जो हाई लगा था 125 रुपए के आसपास, और वहां से स्टॉक देख सकते हैं आप ब्रेक हुआ था ये करीब 55 रुपीज के आसपास था। मतलब अप्रैल में आप देखेंगे तो ये मार्च के महीने में आप देखेंगे इसने जो है ये लो लगाया करीब 55 रुपीज के आसपास का। वहां से लगभग लगभग 2 गुना तो हो ही गया है, 3 गुना हो गया है। तो यहां से अभी इसके अंदर जो पोजीशन जो बन रही है, जनवरी के मंथ का महीना और इस महीने की जो कैंडल आप देख रहे हैं, ये कहीं ना कहीं सरपास करती हुई चल रही है जो इसका प्रीवियस हाई और जो रिसेंटली हाई जो बना है 170 का, उसको।
वीकली लेवल पे अगर आप लेके जाएंगे तो आप देख सकते हैं कि कितनी बेहतर परफॉर्म कर रही है ये कैंडल, जो अभी इस वीक की जो कैंडल बन रही है। एक सपोर्ट लेके अच्छा खासा सपोर्ट इसको जो है मिला है यहाँ से, और ये निकलने की कोशिश ये जो है कैंडल कर रही है। इससे पहले की कैंडल्स आप देखेंगे तो एक काफी अच्छी खासी कैंडल्स बनी है कुछ वीक्स के अंदर, जो ग्रीन कैंडल्स आप देख रहे हैं, और फिर थोड़ा थोड़ा सपोर्ट लेके बार बार जो है ये कैंडल्स बनती हुई चली जा रही हैं। Step by step, step by step stock जो है ऊपर की तरफ निकलता चला जा रहा है। इस सबको देखते हुए लग रहा है कि हाँ, स्टॉक के अंदर एक अच्छा खासा स्ट्रांगनेस है। डेली बेसिस पे अगर आप देखेंगे तो डेली बेसिस पे भी आप देखेंगे करेक्शंस रहती है, लेकिन उसी एरिया में करेक्शंस होके then फिर अच्छा खासा स्टॉक ये ऊपर निकल जाता है। तो हम तो नजर बनाते हैं वीकली पे, तो वीकली और आप मंथली देखिए, मंथली लेवल पे भी स्टॉक जो है क्रॉस करने की कोशिश कर रहा है अपने रिसेंट हाई को। अब यहाँ पे मैं आपके सामने फिबोनाची लगा के दिखाना चाहूंगा कि ये वाला जो हाई लगा था आपका अप्रैल 2022 में, और ये जो आपका हाई लगा है मार्च 2023 में, वो लो जो लगा है मार्च 2023 में। तो आप यहां से आने वाले एक साल का अगर आप सोच के चलते हैं, पहले तो हम इतना ही जो है देखते हैं कि ये हाई और ये लो जो लगा है इसके हिसाब से फिबोनाची कहाँ पे फिट बैठ रही है। तो आप यहाँ पे देखेंगे तो फिबोनाची अपना जो है हाईली पॉजिटिव एरिया में है, 161.8% की रेजिस्टेंस के आसपास फिबोनाची इस समय पे जो स्टॉक ट्रेड कर रहा है। तो हाईली पॉजिटिव एरिया में जो है ये चल रहा है, हाईली बुलिश एरिया में जो है ये स्टॉक चल रहा है। अब मैं यहां से आपको नेक्स्ट एक साल का जो है मैं दिखाना चाहूंगा ग्राफ फिबोनाची लगा के कि कितना किस एरिया में जो स्टॉक इस समय पे आपका घूम रहा है। तो आप दिसंबर से दिसंबर ले सकते, तो दिसंबर 2022 से और दिसंबर 2023 के बीच में जो लो लगा है और जो हाई लगा है, तो हाई आप देख, लो आप देख ही रहे हैं, ये लो लगा हुआ है। स्टॉक अप ट्रेंड में चल रहा है तो हम अपसाइड की तरफ जाएंगे, और यहाँ पे आप देखेंगे तो ये इसका हाई है।
अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे अकॉर्डिंग टू फिबोनाची तो 38.2% की रेजिस्टेंस के नीचे जब तक स्टॉक नहीं जाता जब तक कोई प्रॉब्लम नहीं है, और उसके तो काफी ऊपर स्टॉक है और 38.2% की रेजिस्टेंस आ रही है एक सौ सत्ताईस रुपए के आसपास, तो कोई प्रॉब्लम है ही नहीं, सब ओके चल रहा है। सपोर्ट भी अच्छा खासा मिला हुआ है, उसके ऊपर स्टॉक निकलने की कोशिश भी कर रहा है इस बार की जो वीकली कैंडल बन रही है उसको देखते हुए। और एक सौ इकहत्तर रुपए का जब ये पैरा निकल जाएगा यहाँ से, एक सौ इकहत्तर रुपए के ऊपर अगर ये निकलेगा तो आप देख सकते हैं एक रेंज अच्छी खासी खुल रही है, एक सौ सत्तर रुपए से करीब करीब दो सौ पंद्रह रुपए तक के आसपास की रेंज खुल रही है। ये रेंज में काम जो है ये फिर करने की कोशिश करेगा और यहां तक इसको पहुंचने के लिए कम से कम कम से कम मुझे जैसा लग रहा है तीन से छह महीने तो चाहिए। तो उसके हिसाब से अगर आप देखा जाए तो बहुत ही अच्छी पोजीशन पे स्टॉक इस समय ट्रेड कर रहा है। अगर आप यहां से देखेंगे तो करीब करीब पचास से पचपन रुपए की चाल स्टॉक के अंदर आ सकती है। तो आप देखेंगे सोलह तीन अड़तालीस, सोलह चौका चौसठ, सोलह तीन अड़तालीस, मतलब आप तीस परसेंट के आसपास, तीस पैंतीस परसेंट का आप यहां से देख सकते हैं कि इसके अंदर उछाल आ सकता है आने वाले तीन से छह महीने के अंदर, जिस तरीके की पोजीशन बनती हुई दिख रही है इस स्टॉक के अंदर। पॉजिटिविटी अगर आप देखते हैं तो, स्टॉक की चाल को अगर आप देख रहे हैं तो, स्टॉक की पोजीशन को आप देख रहे हैं, चार्ट पोजीशन को अगर आप देख रहे हैं तो, और अगर आपका लॉन्ग टाइम फ्रेम है तो यहां से मुझे लगता है कि ये स्टॉक और ऊपर निकल सकता है करीब करीब ढाई सौ रुपए के आसपास, लेकिन वहां तक पहुंचने में इसको टाइम लगेगा। हालांकि फंडामेंटल्स बहुत ही स्ट्रॉन्ग इसके कंपनी के होते चले जा रहे हैं, उस हिसाब से अगर आपको पोजीशन इसके अंदर बनानी है तो ये एरिया काफी अच्छा है कि आप एक सौ पचास रुपए से एक सौ साठ रुपए के बीच में अगर आप इसमें बाइंग करें, सीएमपी पे अगर आप बाइंग करना चाहते हैं तब भी ये स्टॉक लिया जा सकता है। एक अपना एक अच्छा खासा आप इसके अंदर एक स्टॉप लॉस, आप एक डीप स्टॉप लॉस आप रख सकते हैं। और डीप स्टॉप लॉस अगर मैं कहूँ तो ये प्रीवियस वाली जो कैंडल है इसके अगर आप बॉडी के अगर लो का अगर आप स्टॉप लॉस रखेंगे जो आ रहा है वन फोर्टी फाइव का, तो वो आपके लिए सफिशियंट स्टॉप लॉस है। इतना तो जरूर देखना चाहिए। अगर आप देख रहे हैं एक सौ साठ रुपए के आसपास स्टॉक खर-, खड़ा हुआ है और यहां से अगर आप देखेंगे पंद्रह रुपए नीचे का आप स्टॉप लॉस रख रहे हैं तो रिस्क रिवॉर्ड रेशो में भी ये फेवरेबल है। और कहां आप जो है इसमें पचास से पचपन रुपए की आप चाल देखना चाहते हैं।
तो 50 से 55 रुपए की चाल इसके अंदर मिल सकती है, 15 रुपए का आपका रिस्क है। तो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो में भी आप देखेंगे तो 3 गुना का फायदा है। तो हर पोजीशन से ये स्टॉक बेटर फिट लग रहा है, इसके अंदर चाल आ सकती है। और अगर जिस तरीके से मैं प्रेडिक्ट कर पा रहा हूं, अगर ये चाल आती है तो मेरे हिसाब से ये राइट फिट स्टॉक है यहाँ पे लेने के लिए। स्टॉप लॉस जरूर मेंटेन करें। स्टॉप लॉस अगर मेंटेन नहीं करते हैं तो ये स्टॉक डाउन अगर आता है तो हो सकता है कि 125 रुपए तक दिखे। स्टॉप लॉस अगर आप मेंटेन करेंगे तो आपका रिस्क उसी तरीके से जो है आप मेंटेन कर पाएंगे। अदरवाइज ले लिया और देन फिर स्टॉप लॉस लगाया नहीं है, चलता चला जा रहा है नीचे। तो है बहुत बेहतरीन स्टॉक, यहाँ से निकल सकता है, पोजीशन स्ट्रांग बन रही है, चार्ट पैटर्न भी शो कर रहा है और बार-बार निकलने की कोशिश भी कर रहा है, अपने हाई को ब्रेक करने की कोशिश भी कर रहा है। तो उन सब चीजों को देखते हुए स्टॉक को लिया जा सकता है। एक बार अगर इसने ये हाई ब्रेक किया तो यहाँ से एक इसके अंदर अच्छी खासी चाल आ सकती है। तो उस सब चीजों को देखते हुए आप भी अपना जो है इसमें एनालिसिस जरूर करें, उसके बाद ही स्टॉक को बाई करें। Thank you for watching this video. अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you for watching this video.